Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing good. Friends, आज मैं आपके साथ एक plain saree reuse idea share कर रही हूँ। आप सभी के पास इस तरह की एक ना एक साड़ी ज़रूर होगी। अगर आपको ये आइडिया अच्छा लगा तो आप भी ये ड्रेस ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पहले आप साड़ी देख लीजिए। साटन सिल्क की ये साड़ी है, बिल्कुल प्लेन है। ये देखिए इस तरह का ये फैब्रिक है, थोड़ी शाइनिंग भी है, थोड़ी स्टिफनेस भी है इसमें। इस साड़ी के साथ एक गोल्डन कलर का ब्लाउज़ आया था जिसे मैंने स्टिच नहीं किया था क्योंकि गोल्डन कलर के ब्लाउज़ हम सभी के पास ऑलरेडी होते ही हैं। आजकल मोस्टली गोल्डन कलर के ब्लाउज़ बहुत सारी साड़ीज़ के साथ आते हैं, तो वो ऐसे ही हमारे पास पीस पड़े रहते हैं। ड्रेस में मैं इस ब्लाउज़ का यूज़ करूँगी। ये हाफ मीटर का ब्लाउज़ का पीस है, तो इस ड्रेस में हम इसका भी यूज़ कर लेंगे। हाफ मीटर कॉटन की लाइनिंग मैंने ली है इसके लिए, थ्री मीटर की लाइनिंग ली है मैंने इसके लिए, ये भी कॉटन की है। सबसे पहले इसको हम वॉश कर लेंगे, आयरन करके इसकी कटिंग करेंगे। तो देखते हैं आपको ये आइडिया कैसा लगता है। अगर आइडिया अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर इसकी कटिंग कर लेते हैं, आप मेरे साथ बने रहिएगा। सबसे पहले हम ब्लाउज़ वाले फैब्रिक की कटिंग करेंगे ड्रेस के अपर पार्ट के लिए। यहाँ पे फोर फोल्ड में फैब्रिक को हमने फोल्ड कर लिया है ताकि बैक और फ्रंट दोनों पार्ट की एक साथ कटिंग हो जाए। अब यहाँ से हमें लेंथ लेनी है नीचे की तरफ, तो 17 इंच पे हमने एक स्ट्रेट लाइन खींच ली है। वन इंच मार्जिन में चला जाएगा और 16 इंच की लेंथ रेडी हो जाएगी। अब ये फोल्डेड साइड से अंदर की तरफ को हमें मार्क लगाना है शोल्डर का। तो शोल्डर मेरे मेज़रमेंट के हिसाब से 6.5 इंचेस है। इस लाइन के ऊपर हाफ इंच नीचे की तरफ हमें मार्क करना है। अब यहाँ से नीचे की तरफ को आर्म होल की मार्किंग करनी है, तो मेरे मेज़रमेंट के हिसाब से ये 6.5 इंचेस हैं। 6.5 इंचेस पे मार्क करके अब इन दोनों पॉइंट्स को आपस में मिला देना है। अच्छे से फिटिंग देने के लिए हमें तीन जगह मार्किंग करनी है, एक अपर वेस्ट की, सेकंड लोअर वेस्ट की और थर्ड वेस्ट की। इन सभी पॉइंट्स पे हम एक स्ट्रेट लाइन ले लेंगे। अब हमें यहाँ पे वेस्ट की मार्किंग करनी है। जितनी भी आपकी वेस्ट है उसको फोर से डिवाइड करके हाफ इंच की लूजिंग ऐड कर लेंगे। मेरे मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग वेस्ट साइज 38 इंचेस है। 38 को डिवाइड किया फोर से, आया nine and half inches. Nine and half inch में हाफ इंच की लूजिंग दी तो यहाँ पे मैंने टेन इंचेस ले लिया। लोअर वेस्ट को भी फोर से डिवाइड करेंगे, जितना आंसर आया उसमें हाफ इंच की लूजिंग ऐड कर देंगे। वेस्ट लाइन की मार्किंग भी ऐसे ही करनी है। मेरे मेजरमेंट के हिसाब से 36 इंचेस वेस्ट लाइन है, उसको फोर से डिवाइड किया, नाइन इंचेस आया। नाइन में हाफ इंच की लूजिंग रख के नाइन एंड हाफ इंच यहाँ पे हमने मार्क कर लिया। इन सभी पॉइंट्स को आपस में इस तरह से हल्की हल्की राउंड शेप देते हुए मिला दिया।
यहाँ पे अब हमें वन या फिर वन एंड हाफ इंच का मार्जिन रख के स्ट्रेट लाइन लगा लेनी है। अब यहाँ पे हमें आर्म होल कर्व बनाना है। इस पॉइंट से हाफ इंच पे हमें फ्रंट कर्व बनाना है और वन एंड हाफ इंच पे बैक कर्व बनाना है। अब यहाँ पे बॉटम में हमें थोड़ा सा कर्व देना है, तो यहाँ पे वन इंच पे मार्क किया और हल्का सा घुमाव देते हुए इस लाइन को इस पॉइंट के साथ मिला दिया। मार्किंग हो गई है। अब हमें कटिंग करनी है, तो इस तरह से हम कट कर लेंगे। सबसे पहले हम बैक वाला आर्म होल कट करेंगे। यहाँ पे हमने हाफ इंच की मार्किंग की थी, इसको भी कट कर लेंगे और ये जो पार्ट्स हैं आपस में जुड़े हुए हैं तो इनको भी अलग कर दिया। इसमें से एक पार्ट को हटा देंगे हम, जिसे हम बैक वाला पार्ट बनाएंगे, और दूसरे पार्ट की फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देंगे। स्लीव्स के लिए हमारे पास इतना ही फैब्रिक बचा है, तो इसकी लेंथ जो है वो हमें जितनी भी निकल जाए वो ठीक है, और विड्थ जो है नाइन एंड हाफ इंच चाहिए। स्लीव्स की लेंथ फाइव इंच के आसपास ही रहेगी। तो यहाँ से हम थ्री इंच पे मार्किंग कर लेंगे आर्म होल की शेप देने के लिए। इस पॉइंट को इस तरह से कर्व देते हुए यहाँ तक मिला देंगे। स्लीव्स की मोरी सिक्स इंचेस हैं, तो यहाँ पे सिक्स इंच मार्क किया। इन पॉइंट्स को आपस में मिला देंगे और वन इंच का मार्जिन और ले लेंगे। इसकी कटिंग कर लेंगे और फ्रंट आर्म होल की शेप दे देंगे हाफ इंच के ऊपर। इसको भी कट कर लेंगे। अब सेम इसी तरह से लाइनिंग का पीस भी कट कर लेंगे। ये देखिए डबल फोल्ड किया और उसके बाद फिर से फोल्ड किया और इसके ऊपर रखेंगे हमारा जो ब्लाउज़ का फैब्रिक है उसको, और लाइनिंग की भी कटिंग कर लेंगे। क्लोज साइड अपनी तरफ रखेंगे दोनों फैब्रिक की, इस तरह से कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे अब दोनों पीसेस की हमारे इकट्ठे कटिंग हो रही है। अब लाइनिंग और मेन फैब्रिक जो है उसका एक जो टोटल पीस है वो निकाल के हमने साइड कर दिया। अब ये बनेगा हमारा फ्रंट पीस, तो इसका फ्रंट आर्म होल भी हमने कट कर दिया। स्लीव्स के लिए भी लाइनिंग इसी तरह से कट कर लेंगे। अब हमें बॉटम पार्ट की कटिंग करनी है, तो टेबल पे बहुत अच्छे से ये कटिंग नहीं होती, इसलिए मैं आपको नीचे बिछा के अच्छे से वहाँ पे कटिंग करके बताती हूँ। हम बॉटम पार्ट के लिए लाइनिंग की कटिंग करेंगे। पहले डबल फोल्ड करके हमने ये लाइनिंग बिछाई हुई है। ये लेंथ वाइज है फैब्रिक जो कि थ्री मीटर है और विड्थ जो है इसकी फोर्टी टू इंचेस है। अब इन दोनों साइड में से कोई भी एक साइड उठाएं और इस तरह से डायगनली प्लेस कर दें।
अब ये देखिए इस साइड ये कंप्लीट फोल्ड है और दूसरी तरफ ओपन फोल्ड है। अब ये कॉर्नर जो बना इसके ऊपर हमें कमर की मार्किंग करनी है। जितनी भी आपकी वेस्ट है उसको फोर से डिवाइड करें, क्योंकि यहाँ पे हमने फोर फोल्ड में फैब्रिक रखा हुआ है। जैसे कि मेरे मेज़रमेंट में वेस्ट है थर्टी सिक्स इंचेस, तो उसको फोर से डिवाइड किया तो आया नाइन इंचेस। तो हम नाइन इंचेस पे मार्किंग कर लेंगे, या फिर ये जो हमने कट किया हुआ है ना अपर पार्ट, इसकी भी मेज़रमेंट ले सकते हैं आप अच्छे से। अब इस तरह से इंची टेप को रखेंगे और नाइन इंच पे मार्क कर लेंगे, या फिर जितना भी आपका मेज़रमेंट आ रहा है उतना मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पे जहाँ पे भी हमारा नाइन इंच आया वहाँ पे हमने मार्किंग कर ली। अब टॉप पे रखेंगे इंची टेप, अपर साइड से भी ये नाइन इंच पे ही आ रहा है। इंची टेप को इस तरह से घुमाते हुए हर नाइन इंच पे हम मार्किंग कर लेंगे और फिर इन मार्क्स को आपस में मिला देंगे। यहाँ पे मार्जिन वगैरह हमें नहीं रखना है, अगर वेस्ट लाइन कम होती है तो बाद में ट्रिमिंग कर लेंगे, तो अभी हमें मार्जिन बिल्कुल भी नहीं रखना है यहाँ। अब हमें वेस्ट लाइन से नीचे की तरफ लेंथ की मार्किंग करनी है। जितनी भी आपकी बॉटम पार्ट की टोटल लेंथ है उसमें से वन इंच आप कम कर दें, क्योंकि लाइनिंग वाला फैब्रिक जो है वो मेन फैब्रिक से थोड़ा सा छोटा होता है। मेरे मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग बॉटम की टोटल लेंथ जो है फोर्टी टू इंचज़ है। टू इंचज़ के हम नीचे बॉटम में फ्रिल लगाएंगे, तो लाइनिंग की जो टोटल लेंथ है मैं फोर्टी वन इंचज़ रख रही हूँ। वन इंच का मार्जिन ले लिया हमने एक्स्ट्रा फोल्ड करने के लिए। इंची टेप को टॉप पर रखकर अब फोर्टी वन पे मार्किंग करते जाएंगे इसी तरह से। हर एक फोर्टी वन पे हमने मार्किंग कर ली। टॉप और बॉटम जहाँ पे भी हमने मार्किंग की है कटिंग भी कर ली। बॉटम पार्ट में थोड़ा सा फैब्रिक हमें कम पड़ गया है, जहाँ पे हम जॉइंट्स लगाएंगे तो इसी फैब्रिक को, जो भी हमारा फैब्रिक बचा, इसको पलटी करके हम इसके ऊपर रखेंगे और इसके बराबर की कटिंग कर लेंगे। ऊपर वाले दो पीस में ही हमें ये फैब्रिक कम पड़ा था तो दो पीस हमने कट कर लिए। एक फोल्ड ये साइड से क्लोज है, इसको भी कट कर लेंगे। तो ये दो पीस में हमारे पास रेडी हो गया है बॉटम पार्ट। अब हमें मेन फैब्रिक की कटिंग करनी है बॉटम पार्ट के लिए। फोर फोल्ड में हमने फैब्रिक को बिछा लिया है। ये इसकी लेंथ है और ये इसकी विड्थ है। लेंथ इसकी थ्री एंड हाफ मीटर है। जो हाफ मीटर फैब्रिक है वो मैंने बाहर की तरफ निकाल दिया है और विड्थ इसकी फोर्टी टू इंचज़ है। इसको भी इसी तरह से कॉर्नर से पकड़ के प्लेस कर देंगे इस तरह से। ये लाइनिंग वाला पीस है, इसमें हमने जो जॉइंट्स कट किए थे वो अटैच कर दिए हैं। अब इसको हमने एक बार फोल्ड किया और दोबारा से फिर फोल्ड किया, क्योंकि हमारा जो मेन फैब्रिक है वो एट लेयर्स में बिछा हुआ है, तो इसे भी हमें एट लेयर्स में ही फोल्ड करना है और इसको इस फैब्रिक के ऊपर प्लेस करके भी हम कटिंग कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे कि लाइनिंग का घेर बहुत कम है तो इसका कोई इशू नहीं है। हमें ऊपर की तरफ से अच्छे से सेट करना है और नीचे की तरफ ये अपने आप ही बहुत अच्छे से आ जाएगा। लाइनिंग को सेट करने के बाद नीचे की तरफ जितनी भी हमें लेंथ लेनी है लेंथ की मेज़रमेंट ले लेंगे और उसके बाद इसकी कटिंग कर लेंगे। लेकिन अगर हमारे पास लाइनिंग नहीं है और फोर लेयर्स में हमें फैब्रिक को कट करना है तो वो कैसे करेंगे, क्योंकि मेन फैब्रिक में हमें बहुत ज़्यादा घेर चाहिए और अप्रॉक्स पूरी साड़ी का ही हम यूज़ कर रहे हैं इस घेर के लिए। तो यहाँ पे हमने एट लेयर्स में फैब्रिक को बिछाया हुआ है। तो अब जितनी भी हमारी वेस्ट है उसको हम एट से डिवाइड करेंगे। लाइनिंग के लिए हमने फोर से डिवाइड किया था अपनी वेस्ट लाइन को, लेकिन अब यहाँ पे एट लेयर्स में हमारा फैब्रिक बिछा हुआ है तो हम एट से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव आता है। पहले इंची टेप रख के देख लेंगे कि 4.5 हमारा कहाँ आता है। उसके बाद टॉप पे इंची टेप रख के जहाँ पे भी 4.5 की मार्किंग आती है हर एक 4.5 पे हम मार्किंग कर लेंगे। अब हमें रखनी है लेंथ, तो वेस्ट लाइन से इंची टेप को रख के हम नीचे की तरफ मार्किंग कर लेंगे। 41 इंचेस हमने यहाँ पे लेंथ रखी है। तो अब टॉप पे रखा इंची टेप और नीचे की तरफ जहाँ पे भी 41 का पॉइंट आया था उसके बराबरी में हम पूरे में मार्किंग कर लेंगे। टॉप पे हम इंची टेप को इसलिए रखते हैं ताकि मार्किंग जो है बिल्कुल एक्यूरेट आए। बिल्कुल मार्किंग के ऊपर अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग हमारी हो गई है। अब ये देखिए सेंटर में हमारा यहाँ पे भी फैब्रिक कम पड़ गया है। अब यहाँ पे भी हमें जॉइंट्स लगाने पड़ेंगे। तो जॉइंट्स लगाने के लिए फैब्रिक लिया, फैब्रिक को यहाँ से इस तरफ से फोल्ड करना है हमें। यहाँ से फैब्रिक जुड़ा होना चाहिए हमारा। ये देखिए ये जो हमने फैब्रिक लिया ये पूरा जुड़ा हुआ है। इस तरह के दो पीस हम कट करेंगे और एक फ्रंट में और एक बैक में अटैच कर देंगे। ये देखिए आपको अच्छे से समझ आएगा। ये जो हमने नीचे ये पट्टी लगाई हुई है ना, ये एक जॉइंट है और दूसरा जॉइंट जो है दूसरे पीस में लगेगा। तो एक तरफ का ये बॉटम का घेर है। इतना ही घेर हमारे दूसरे पार्ट का भी है, तो पूरी साड़ी में इतना सारा घेर मिल जाता है हमें। अब इसकी stitching कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने लाइनिंग वाला पीस लिया है, इसको अब मेन फैब्रिक के साथ हम अटैच करेंगे। दोनों को वेस्ट लाइन से आपस में मिलाया और यहाँ पे हमने सिलाई लगा लेनी है। वेस्ट लाइन से हमारे ये दोनों पीसेस आपस में बराबर हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी stitching में। ये है हमारी ड्रेस का टॉप पार्ट। मैंने इसकी पूरी stitching कर ली और उसके बाद मैंने देखा कि जो वीडियो क्लिप है बिल्कुल भी क्लियर नहीं है, तो एक ऐसा ही पीस मेरे पास और पड़ा था ब्लाउज़ का, मैंने उस पर कटिंग की। अब उस पर मैं आपको stitching करके दिखाती हूँ कि किस तरह से ये मैंने स्टिच किया है।
कटिंग तक हमने उस टॉप पार्ट को देखा था, आगे हम इस पे देखेंगे कि हमने stitching कैसे की है। सबसे पहले हमने लाइनिंग वाला पीस लिया, इसमें हम नेक की विड्थ रख रहे हैं थ्री इंचेस और लेंथ रख ली यहाँ पे एट इंचेस। बैक पार्ट की नेक की कटिंग कर रहे हैं हम, तो ये स्केल लेके हम यहाँ पे शेप दे देंगे। राउंड नेक बनाना है हमें, तो राउंड शेप दे दी। अब इसको इस तरह से पलटी करके जो मार्किंग आई है ना उसी पे हम फिर से यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे। मतलब पूरा नेक बना लेना है हमें इस तरह से। ये देखिए, अब मेन फैब्रिक को लिया, इसकी राइट साइड ऊपर की तरफ रखी और उसके ऊपर लाइनिंग बिछा दी। तो यहाँ पे पिनअप कर लेंगे हम ताकि हमारा जो फैब्रिक है सेट रहे। अब ये जो हमने लाइन ड्रॉ की है इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। मेरी तरह अगर आप भी अपने लिए stitching करते हैं, बहुत ज़्यादा stitching आपको नहीं आती है करने, तो ये मेथड आपके लिए भी बहुत इजी है। सिलाई लगाने के बाद हाफ इंच का मार्जिन छोड़ देंगे और कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे छोटे-छोटे कट लगा देंगे ताकि जब हम इसको रिवर्स करें तो बहुत अच्छे से ये फिनिशिंग आ जाएगी हमारे नेक की। इसी तरह से स्लीव्स की लाइनिंग को भी अटैच कर लेंगे हम मेन फैब्रिक से। यहाँ पे सिलाई लगाएंगे और इसको रिवर्स करेंगे तो ये हमारी स्लीव्स भी रेडी हो जाएंगी। सिलाई लगाने के बाद इसको इस तरह से रिवर्स कर लेंगे और इसके ऊपर लेस लगा देंगे। ये लेस काफ़ी फ्लेक्सिबल है तो राउंड शेप में भी बहुत आराम से लग जाती है। स्टार्टिंग में जहाँ पे ये नेक स्ट्रेट है ना, वहाँ बिल्कुल नॉर्मल stitching करनी है। जहाँ पे ये कर्व स्टार्ट हुआ वहाँ लेस को थोड़ा सा ढीला छोड़ना है। इस तरह की लेस को आप किसी भी शेप में लगाएं, बहुत आराम से लग जाती है। दोनों पीसेस को शोल्डर लाइन पर अटैच कर देंगे और उसके बाद स्लीव्स भी अटैच कर लेंगे। दोनों पीसेस की फ्रंट आर्म होल को आपस में मिलाकर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ तक का वीडियो क्लिप हमारा मिसिंग था। अब नेक्स्ट जो है हम अपने टॉप पार्ट के साथ बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। यहाँ पे अटैचमेंट करते वक्त अगर हमारी वेस्ट लाइन कम पड़ती है तो इसकी हम ट्रिमिंग कर लेंगे बॉटम वाले पार्ट की, और अगर ज़्यादा हो जाती है तो हम प्लीट्स डाल सकते हैं। मेरे मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मेरी जो बॉटम वाली वेस्ट लाइन वो थोड़ी सी बढ़ गई थी, तो मैंने छोटे-छोटे प्लीट्स डाल दिए हैं इसमें।
ये लेस हमने स्लीव पे और नेक पे भी लगाई हुई है, तो वेस्ट लाइन पे भी लगा लेंगे इसे। बैक वाले पार्ट की भी अटैचमेंट कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे लेस नहीं लगा रहे हैं हम। अब फ्रिल बनानी है तो उसके लिए 2.5 इंचेस विड्थ का फैब्रिक लिया है हमने और उसको डबल फोल्ड कर लिया। और लेंथ तो जितना हमारा घेर है उससे डबल होगी तब तो बहुत ही अच्छी लगेगी, लेकिन अगर फैब्रिक बहुत ज़्यादा नहीं है तो फिर हम छोटी-छोटी प्लीट्स डाल के भी फ्रिल अटैच कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे फ्रिल पहले बना ली है, आप चाहें तो घेर के साथ ही प्लीट्स डालते हुए इसको अटैच कर सकते हैं। तो अब हम साइड वाली फिटिंग लगा लेंगे। पहले जो भी मार्किंग की थी हमने उसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। ये हमें वेस्ट लाइन तक ही करना है। उसके बाद हमारा जो मेन फैब्रिक है उसकी स्टिचिंग हमें अलग करनी है। ये देखिए, पहले हम मेन फैब्रिक को लेंगे, इसकी स्टिचिंग कर देंगे वेस्ट लाइन के नीचे से। मेन फैब्रिक और लाइनिंग वाली जो फैब्रिक है उसको हमें अलग-अलग अटैच करना है। इससे घेर जो है बहुत ज़्यादा लगता है। ये देखिए, दूसरी तरफ भी हम सिलाई लगा लेंगे। लाइनिंग को हमने साइड हटा दिया और जो मेन फैब्रिक है उस पर ही सिलाई लगा रहे हैं हम। वेस्ट लाइन तक तो हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली थी, उससे आगे जो है इन दोनों को अलग-अलग सिलाई लगाएंगे। लास्ट में हम बॉटम पार्ट पे फ्रिल ऐड कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से ये दिखाई देगी। एक बारीक सी गोल्डन कलर की लेस मेरे पास पड़ी थी, वो भी मैंने इसके ऊपर अटैच कर दी है। तो हमारा जो गाउन है वो रेडी हो गया है।
चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं ड्रेस कैसी बनी है। ड्रेस अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए आइडिया के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.